प्रभात बच्चों तो हमने पढ़े थे वर्ण विच्छेदन। ठीक है, पिछली कक्षा में हमने वर्ण विच्छेदन पढ़े थे, आज हम इसके प्रश्न उत्तर करेंगे। तो पहला प्रश्न जो है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। इनके प्रश्नों के उत्तर देने हैं, वर्ण किसे कहते हैं, ये कितने प्रकार के होते हैं। तो वर्ण या बेटा हमने वर्ण पढ़े थे ना कि भाषा की सबसे छोटी इकाई को वर्ण कहते हैं। ये भाषा की सबसे छोटी इकाई को इकाई अथवा ध्वनि जिसके खंड नहीं किए जा सकते वर्ण कहलाते हैं। तो ये पहले प्रश्न का उत्तर हमारा हो गया। दूसरा जो है, दूसरा प्रश्न है, स्वर के कौन से भेद होते हैं? अपने पढ़ेंगे स्वर कि स्वर के तीन भेद होते हैं। स्वर के स्वर, ये स्वर के तीन भेद होते हैं, ह्रस्व स्वर, दीर्घ स्वर और प्लुत स्वर। तो ये तीनों आपने तीनों परिभाषाएँ लिखनी है, ह्रस्व स्वर की, दीर्घ स्वर की और प्लुत स्वर की। लिखना है कि स्वर के तीन भेद होते हैं। नंबर एक ह्रस्व स्वर और उसकी परिभाषा, दूसरा दीर्घ स्वर उसकी परिभाषा और तीसरा प्लुत स्वर उसकी परिभाषा और उदाहरण, ये लिखने हैं आपने। तीसरा जो है, संयुक्त व्यंजन तथा ऊष्म व्यंजन को उदाहरण सहित स्पष्ट कीजिए। संयुक्त व्यंजन, आप व्यंजन पढ़े थे ना हमने, तो संयुक्त व्यंजन और ऊष्म व्यंजन, ये आपने इसकी परिभाषा भी लिखनी है और उदाहरण भी लिखने हैं। ये उदाहरण है, इसके ये उदाहरण है और इसके ये उदाहरण है, ये आपने लिखने हैं। अगला जो है अयोगवाह, यानी कि अयोगवाह किसे कहते हैं? तो हमने पढ़े थे ना अयोगवाह, अयोगवाह ये है ना अयोगवाह, तो अयोगवाह आपने ये लिखने हैं। अयोगवाह वे वर्ण होते हैं जिनकी गिनती न शुद्ध स्वरों में होती है और न व्यंजनों में। स्वरों की तरह इनकी मात्राएं लगती है, लेकिन इनका उच्चारण व्यंजन की तरह होता है, इसलिए इन्हें स्वर या व्यंजन की स्वर या व्यंजन किसी भी वर्ग में नहीं रखा जा सकता है। बस इतना लिखना है आप। भेद तो उसके पूछे नहीं है कि भेद कितने भेद होते हैं, बस आपने परिभाषा ही लिखनी है। अगला है जो है ह्रस्व और दीर्घ स्वर में क्या अंतर है, ये आपने लिखना है कि ह्रस्व स्वर और दीर्घ स्वर पढ़े थे ना हमने, ह्रस्व स्वर और दीर्घ स्वर ये पढ़े थे ना, स्वर के भेद, स्वर के तीन भेद में पढ़े थे, परंतु पूछा हुआ ह्रस्व स्वर्ग और दीर्घ स्वर में क्या अंतर होता है। ह्रस्व स्वर क्या होता है, जो छोटा या कम होता है, और दीर्घ स्वर क्या होता है, बड़ा या अधिक होता है। ठीक है बेटा, तो ये इस तरह से आपने इसको लिखना है, इसके उदाहरण भी दे देना और इसकी पूरी परिभाषा लिख लेना। बाकी जो है दो के बाद हम अगली कक्षा में करेंगे। ठीक है, तब तक के लिए धन्यवाद।